होटल की ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर संतों से सीएम योगी आदित्यनाथ की ये मुलाकात। संतों के साथ बैठकर सीएम योगी आदित्यनाथ ने आने वाले दिनों के सभी कार्यक्रमों के बारे में विस्तार से चर्चा की है। आप देख पा रहे हैं यहां पर सीएम योगी आदित्यनाथ की मौजूदगी और अयोध्या के तमाम साधु संत मौजूद हैं और यहां पर चर्चा हो रही है कि 22 तारीख जिसका इंतजार पूरी दुनिया को है, उन सभी करोड़ों राम के भक्तों को है, श्रद्धालुओं को है, जो प्राण प्रतिष्ठा को अगर अयोध्या में मौजूद होकर के नहीं देख सकते तो टीवी स्क्रीन के जरिए भी देखना चाहते हैं। जो लोग अयोध्या पहुंच रहे हैं उनके लिए क्या तैयारी की गई है, किस तरह से सारी पूजा विधियों को पूरा किया जाएगा, इन सभी विषयों पर मुख्यमंत्री संतों से चर्चा करते हुए।
अयोध्या में राम जन्मभूमि पथ को सजाने का काम भी चल रहा है। राम जन्मभूमि पथ के किनारे नक्काशीदार बनाए गए दीवारों को सजाने का काम चल रहा है। राम जन्मभूमि पथ की दीवार को फूलों से सजाया जा रहा है। लिहाजा रामनगरी पहुंचे श्रद्धालु सेल्फी भी ले रहे हैं।
और जाहिर सी बात है, जब बड़ी तादाद में वीआईपीज मौजूद होंगे, लोग मौजूद मौजूद होंगे, तो सुरक्षा एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। अयोध्या में सुरक्षा व्यवस्था इतनी चाक चौबंद कर दी गई है कि कोई भी परिंदा तक पर ना मार सके। सड़कों पर तो जवान तैनात हैं, साथ ही एनडीआरएफ की टीमें भी अयोध्या पहुंच चुकी है। सरयू नदी में भी निगरानी रखी जाएगी। एनडीआरएफ के जवान नदी में रहकर अयोध्या नगरी पर नजर रखेंगे।
आप देखें मेरे बाईं तरफ सरयू की कलकल धारा बह रही है और इस जगह पर कई ऐसे घाट हैं जहां पर श्रद्धालु आते हैं। दूसरी तरफ ये तस्वीरें आपको दिखाएं कि ये एनडीआरएफ की टीम यहां पर पहुंच चुकी है तैनाती के लिए और सरयू की जिम्मेदारी इस एनडीआरएफ के जिम्मे है। और ये देखिए अपने इक्विपमेंट्स इसको तैयार कर रहे हैं क्योंकि पूरे के पूरे सरयू नदी में जो भी हलचल होगी और सरयू नदी की कलकल धारा के जरिए ये लोग अपनी निगरानी पूरे अयोध्या की करेंगे।
और यहां रुकेंगे एक और छोटे से ब्रेक के लिए।
खबरों का सिलसिला ब्रेक के बाद भी जारी है।